नमस्कार दोस्तों, स्वागय था आपका सेक्रेड हिमाचल यूट्यूब चैनल में, आशा करता हूँ आप सभी स्वस्त होंगे, इस वीडियो को अंग तक देखें और चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलें इस वीडियो में हम तीन चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं, पहला है पंडो टाम तो चलो पंडो गाप के बारे में बात करते हैं पंडो डैम हिमार्चर प्रदेश मंडी डिस्टिक में बना एक डैम है यह डैम 1977 में बन गया था और इसका मेन वर्ग इलेक्टिसिटी पावर जनरेशन है यह डैम ब्यास डिवर पर बना है कुलू और मनाली इन दोनों स्थानों की विजली की अपूर्थी यहीं से होती है कुलू से मनाली मार्ग पर पढ़ने के कारण और अपनी मन मोह लेने वाली सुन्दर्था के कारण यह हमेशा ही प्रेट को कि अकर्शन का केंदर रहता है यहां की सुन्दरता किसी भी आत्रे का मन असानी से मो लेती है किसी भी आत्रे का मन असानी से मो लेती है किसी भी आत्रे का मन असानी से मो लेती है किसी भी आत्रे का मन असानी से मो लेती है किसी भी आत्रे का मन असानी से मो लेती है किसी भी आत्रे का मन असानी से मो लेती है किसी भी आत्रे का मन असानी से मो लेती है किसी भी आत्रे का मन असानी से मो लेती है किसी भी आत्रे का मन असानी से मो लेती है झाल कुलू से मनाली जाने वाले रास्ते में बीच में एक स्पोर्ट आती है जहां पर आप होट एर बैलून का भी लुक्त उठा सकते हैं अगर आप होट एर बैलून में ट्रैवल नहीं करना चाते हैं तो आप इसको देख कर भी आनल उठा सकते हैं ये दुनिया है इंसानों की हर राज शिपाना पड़ता है गम हो चाहे कितना भी में फिल में मुस्कुराना पड़ता है जैँ अपरोगता है झाल झाल एट लास्ट हम बात करने वाले हैं और टनल की यह टनल कुल्लु मनाली रास्ते में पड़ती है और इसकी कुल दूरी लगभग तीन किलोमेटर है हिमाचल परदेश की संदरता को देखने के लिए लोग दूर दूर से यहां पर आते हैं जाइए गामाद वीजियो देखते रहे हैं बहुत ही संदर संदर दुरिश्य आपके सामने आने वार हैं जाइए पड़ते वार हैं झाल पर आते हैं झाल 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 झाल